नमस्कार दोस्तो डिश्टल इनली अटेक में आपका स्वागत है दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेलवे के सलेवस के अकॉर्डिंग जो एसी फंडामेंटल का टॉपिक है उसके बारे वाज हम देखेंगे तो दोस्तो मेरे चैनल को सब्क्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना बूले क्योंकि दोस्तो में रेलवे की पूरी तयारी उसकी सलेवस के अकॉर्डिंग करवाने वाला हूं तो देखते रहे यह मेरे सारे वीडियो को तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखेंगे सबसे पहले दोस्तो पित्यावर्ती धारा इसी को कहते हैं अल्टरनेटिंग करेंड बहे धारा जो किसी बैद्दूत परिपत में अपनी दिशा बदलती रहती है मतलब अल्टरनेटिंग करेंड क्या है यह अपनी डायरेक्शन चेंज करती रहती है डिशा बद से positive भी हो जाता है दोस्तों यह sine wave आपके सामने दिख रही है sine wave क्या होती है AC current यह पूरी sine wave है ठीक है दोस्तों अब यह क्या है positive half cycle यह है negative high cycle जैसे जैसे दोस्तों उसका time बढ़ रहा है time के साथ AC current भी बढ़ती जा रही है यहनी कि इसका जो magnitude भी है वो भी change होता जा रहा है पहले यहां से 0 था यहां से बड़ा यहां maximum पर हो गया उसके बाद बापस 0 आ गया फिर 0 आने की condition में बापस positive से negative half cycle में पहुँच गया maximum पर फिर बापस क्या आ गया 0 अब क्या होगा बापस से यह अपनी positive half cycle में जाएगा maximum पर फिर आएगा नीचे negative half cycle है maximum पर means time के साथ जो इसकी cycle है बहुँच चेंज हो रही है तो इसी को कहते हैं alternating current means time के साथ इसकी दिशा बदल रही है ठीक है दोस्तो अब बात करेंगे हम direct current के बारे में देखेंगे दोस्तो direct current यानी कि DC current जो DC current का मान तथा दिशा है वह नियत रहते हैं समय कितना भी change होता रहे जो इसकी current है बहुँचा कैसी होगी constant इसलिए इसको कहते हैं direct current DC current दोस्तो हम लोग सबसे जादा AC current का use करते हैं क्योंकि दोस्तो जो AC current है इसका generation करना आसान है और दोस्तो इसे ट्रांसपार्मर की साहता से हम लेवल इसका बड़ा भी सकते हैं कम भी कर सकते है जबकि DC current में ऐसा नहीं होता है दोस्तो और दोस्तो एक सबसे important बात यह भी जो AC current है जो इसका generation है इसका जबकि जो DC current है इसका जो जनरेशन है केवल 650 बोल्ट तक ही किया जा सकता है दोस्तों यह सबसे इंपर्टिंट बात है दोस्तों इसलिए हम सबसे ज़्यादा यूज किसका करते हैं अब बात की जाए दोस्तों कि अगर जो समान बॉल्टेज एसी का है और डीसी का है तो इन दोनों उसलिए हानिकारat क्या है तो दोस्तों अगर दोनों का बॉल्टे समान है तो आपके लिए जो डीसी होसी का seekers है क्योंकि जो इसका मान है वो समय के साथ constant होता है ठीक है दोस्तों जब कि AC में क्या होता है समय के साथ change होता रहता है मतलब एक ऐसी conditions भी आती है जब इसकी value 0 होती है अब देखें कि हम आबरती means frequency प्रती सेक्ड चक्रों की संख्या क्या कहलाती है हमारी frequency means एक सेकंड में कितने cycle पूरी हो रही है उसको क्या बोलते है frequency इसे f से denote किया जाता है इसका मात्रा चक्र प्रती सेकंड या हर्ट्स होता है ठीक है दोस्तों अब next है आवरतकाल या time period एक full cycle पूरा करने में लगने वाला समय क्या कहलाता है हमारा time period मतलब एक cycle cycle क्या होती है यह sine wave है यह cycle एक cycle पूरा करने में जितना समय लग रहा है उसको हम कहते हैं क्या time period ठीक है इसे t से represent किया जाता है और t ब्रावर क्या होता है 1 upon f इसका मात्रा क्या होता है second ठीक है अब देखते हैं instantaneous value इसी को बोलते हैं तात कालेक मान किसी निश्चित समय पर प्रत्यावरती धारा या voltage कम instantaneous value कहलाती है किसी निश्चित टाइम पर प्रत्यावरती धारा या voltage का जो मान है या value है उसी को कहते हैं instantaneous value ठीक है दोस्तों अब next है average value average value क्या होती है एक half cycle के सभी instantaneous value का जो average होता है उसको कहते है average value अब इसमें बात करते हैं half cycle क्यों है क्यों होंगी दोस्तों यह फुल साइकल है जब हम average value की बात करेंगे तो यह हो प्लस हब साइकल यह होग्गे अन्याग्रेट हैं जब हम average निकालेंगे तो plus minus क्या हो जाएगा जीरो फुल साइकल के लिए जो average value निकलेगे maximum upon 5y2 यह सी को कहते हैं ऐसे लगते हैं 0.606 इपक्स करेंट के टर्म्स में 0.606 आइमेक ठीक है अब देखेंगे rms value rms value means root mean square value इसी को कहते हैं प्रभाविबान means effective value real value measuring value या virtual value इन सभी है इनहीं को कहते हूं rms value इन सब की यह अदरदर नेम है ठीक है vrms क्या होता है voltage के terms में जो rms value होती है वह vmax upon root 2 ठीक है जब इसको solve करेंगे बन upon root 2 तो क्या हो जाएगा 0.707 of vmax current के terms में 0.707 of imax ठीक है अब next है form factor form factor क्या होता है किसी भी पिट्ट्य बट्टी रहसी के rms value या average value का जो ratio होता है उसको कहते है form factor rms value या average value का ratio क्या है form factor इसको जब हम solve करेंगे तो जो form factor निकलता है वो कितना निकलता है 1.11 ये दोस्तों ठीक है ये fix होता है इसे हम kf से denote करते हैं अब देखेंगे peak factor peak factor क्या होता है maximum value upon rms value का जो ratio होता है उसको कहते हैं peak factor peak factor क्या है maximum value of rms value and sorry maximum value और rms value का क्या है ratio उसको कहते हैं peak factor maximum value rms value जो इसका solve होके निकलता है 1.41 कैसे maximum value कुछ में ले लिया voltage का डम में bmax rms के डम में rms क्या होता है vmax upon root 2 ठीक है दोस्तों तो जो bmax xbmax cancel root 2 ऊपर पहुच किया और root 2 की value होती है 1.414 इसलिए जो peak factor निकलता है वो क्या होता है 1.414 ठीक है अब next है बात करेंगे हम single face and three face apply के बारे में तो दोस्तो single face में एक phase wire होता है तो था एक neutral wire होता है ठीक है जबकि जो three face apply है उसमें तीन phase wire होते है और एक neutral wire होता है total four wire होते है ठीक है next single face system वहाँ पर यूज किया जाता है जहाँ ज्याद़ power की requirement होती है ठीक है दोस्तो next है single face supply का जो use होता है वो 230 volt होता है जबकि three face supply है उसका use होता है 615 volt तक ठीक है दोस्तो next है three face supply में तीनो phase है जो 120 के angle पर होते है जो तीन phase होते है आर वाई वी आर वाई वी होते है तीनो कैसे होते है 120 के face पर ठीक है यह होता है 120 का angle तीनों के वीज में है ठीक है next है three face supply को या system को कम load पर single face की तरह भी हम use कर सकते हैं जब load कम हो तो हम three face supply को single face की तरह use कर सकते हैं उसके बाद next है three face supply continuous होती है और कभी भी पूरी तरीके से zero पर नहीं आती देखते है single face supply में दोस्तों यह sign wave होती है sign wave कुछ time पर यह zero पर आ जाती है लेकिन three face supply की जो wave होती है इस form में इस form में और इस form में तो means जब हमारी यह cycle full cycle zero हो रही है तो उस time पर हमारा कोई न कोई दूसरी जो phase है वो available होता है इसलिए three face supply continuous होती है और कभी भी यह पूरी तरीके से zero पर नहीं आती next है three face supply का connection है वो दो परकार से की जाता star connection और delta connection ठीक है star connection होता है इस form में होता है इसमें तीन phase wire और एक neutral wire होता है total चार wire होते है ठीक है दोस्तों total होते है चार wire और जो star connection and delta connection star connection में जो wire होते है four wire होते है और जो इसमें होते है वो कितने होते है three wire ठीक है अब देखेंगे दोस्तों इन topic से आने वाले कुछ important questions के बारे में जो exam next से पूछे जाते है तो सबसे पहले प्रिते वर्ती धारा ac का उत्पाधन किसके तौबरा किया जाता है alternator dc काउतक इल्टरनेटर से और dc새 जननेटर ब्रोस्त here next ac k telephone dc में change करने के लिए conse device क्रते है तो सको बोलते हैWith require और dc को a con forgiven वाइस है तो वह होती है उसको मोलते है इनिवाटर नेक्स्ट है भारत और अमेर्का में AC की जो फ्रिक्वेंसी होती है और कितनी होती है जो इंडिया में यूज होती है वो होती है 50 हट्स और जो अमेर्का में यूज होती हुआ फेक्टर ठीक है अब next है next है एक full sign wave के जो average value यह थी वो कितनी होती है 0 एक जो full sign wave है दोस्तों अभी हाली बता है कि जो एक full sign wave होगी जो उसकी average value होगी हमें सच 0 होती है क्योंकि plus minus उनके average को क्या गर देता है 0 एक plus positive half cycle और negative half cycle उनका जो average निकलेगा वो क्या निकलेगा 0 next है एक form factor form factor कितना होता है 1.11 peak factor 1.414 और last है दोस्तों 3 way supply के जो 3 वायर होते हैं कितने angle पर होते हैं तो 120 तो दोस्तों आज लिए इतना ही वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सप्राइब करना ना बूलें धन्यवाद